Hello Student ! आज इस्टार्ट कर रहा हैं, Cell of Immune System ठीके इम्योन सिस्टम में Cell Immune System पर ले हैं, इसके अंदर बहुत सारे सेल आते हैं, जैसे कि इसमें हैं, Phagocytes, A cell या फिर इसी को कहा जाता है, Microw face कहते हैं, ठीके Nil cell या फिर इसी को Natural Killer Cell भी कहा जाता है, बी दिंफोसाइट, बी दिंफोसाइट को बी सेल भी कहते हैं, आज इन सभी के बारे में स्टडी करेंगे, कि कोई सेल के द्वारा कैसे, कोई इम्यून सिस्टम में कैसे अपनी भागीदारी निभाती हैं, तीकि अगर कोई भी एंटिजन बौडी के अंदर इंटर कर गया है, तो कैसे ये कील करते हैं, ये देखेंगे, तो इससे पहले, सबसे पहले यहां स्टार्ट करें क्या, फेगोसाइट है, जब मैं आपको इन्नेट इम्यूनिटी समझा रहे थी, उसमें आपको फेगोसाइट के बारे में बताये थी, कि इसके द्वारा किसी भी एंटिजन का क इन्नेट करने का कारे कैसे होता है, तो आप एक बार फिर से इन्नेट का पढ़ सकते हैं, इन्नेटी में इन्नेटी में उसमें इसमें आपको मैं पढ़ा चुके हो, आगे स्टार्ट करते हैं, एस से या फिर मेक्रो फेज, इसको मेक्रो फेज कहा जाता है, इनकी उरिजिन, मतब इसका origin कहां होते है तो monocyte cell से ही होती है monocyte cell ही क्या बनाती है आगे micro face बनाती है ये micro face की structure कुछ इस तरह होती है ठीक है इसमें जो kendra होती है वो बहुत बड़ी होती है ठीक है निकलस कैसे रहती है बड़ी रहती है जब कोई antigen आती है जब तो यह क्या करती है उसे capture करती है और से नस्ट करती है ऊएग intentar नीचेड़ चिलक शेल उसका है रिषिप्टर मतब पकरने वाल अगर आती ऑघंड यह घंड है एंचन फो पकरने के लिए नीकर रिषेप्टर ैं कि पहते हैं और इस गिया जाएगा औरना थीन को इस तरह से नीपया जा रहा हुपने है आगे देखते हैं अब देखते हैं और ये देंडराइट अमिन材न ब्रौबिंक चितुक्ति दॉंकिश्यों इसा सिल का यह इंद्धर्ट सेल का डेवलपनेंट चल्सका मुखके है यह इसमें ऊसोषर क्या है यह पूरा क्या 1 इसमें कैसे नॉक्लाइट से ओंधिक हूं प्रॉस में क्या होती है कोई आरी comparison क्या Bend VIP घंद्रिbn यह तरूरों कि बारा क्या होती था सहुफ अनुकलाश बाय जाता है तो इसमें क्या तो कियो बैज्म से सैल बनाती है तो पहले हम लोग जा लागते हैं T-cell CONC क् सब्वाहते हैं, TWा जो कियो चुळूच को अवरो है T-cell에 जो हमानेक हैं इससे इस स्क्वाहते हैं और सब्सक्राइब बहुते हैं in the cell. इसमें क्या रहती है यही much stem cell सला के लिम्स चेयर के लिम्फोसाइड का परामेशन कर दो जूंझी एक फॉन जगा मैर शायस रहे हैं जो मेचुरेशन होता है वह थायमास में होती है ठीक है दिवह को फेसे माज़ा कहाता है अस्थी माज़ा में जिस यह निंफॉरेशन होता है उस निंफ़ोfe जीर बौन ने मरपनाने में इस लुक्त से गांद आगे लिम्फोसाइट ू करें नीकिन आगे'RE अनुक्त बीच आपोंते हैं तो उनगीसन को नहीं को सबूदस करता है तो यहाथ ज actähänfed के दॉथ संख़ेसा लिम्फोसाइट सल के सपा फॉर्मेशन होता है और बीके द्वारे की सपा फॉर्मेशन होता है एल्च्छ नीचुरोरं सब सकते करता है तो दो को formation को करते है T-cell कर रहे हैं आगे देखते हैं T-cell और B-cell ये कितने टाइब के होते हैं और कैसे इनके द्वारा एंटिबोडी को formation होते हैं जिक्ति है आते हैं T-cell टी लिंफोसाइट याभी यह क्या कर रहे हैं जिसमें बहुत सारे cell है जिसे की नेचलर कीलार्ट में जाते हैं इसी से लिम्फोसाइट रिखने को मैंते हैं, एक होती है T-Helper Cell, ठीक है, और एक होती है T-Talks, Cytotoxic Cell, या फिर इसी को कहा जाते है, निचलरर कितारो सेझसे भी कहते है, तो यह जो Chales है? यह जो Helper Cell है, यह क्या करता है, जब ही Koi AnteZone आती है, ठीक है NBC क्या हुआ? आपींटें कर रहकिल है थो कष कर रहे हैं एल्प कर रहे है जैसे पता चणाते या फिर आपिर एंटीजेन सेल होती है। मतबद में इसमय साईटोग्जिक-सप मतर שמ׮रता है। इसे एंटीजन परकेलो होता है। म gracious करने का रहें उसट क्या होती है। जब भी एंटीजन आती है तो बॉडि को होती है इनके फวर्मेशन के पहुंचती है उइन्फॉर्मेशन पहुंचती है ठीक democrat यह यह एंटीजन है जैसे बॉडि को अंतर इंटर करती है वैसे क्या होती है जो बनारी हों क्या है बीसे तो बहुत सारे क्या होते हैं इसका ड्यूजन होने लगते हैं है ना क्या होते हैं बहुत अधिक इसका ड्यूजन होकर यह बहुत सारे सेल बना लेते हैं जब यह बीसेल है अगर इसे क्या कोई भी एंटीजन है अगर इंटर करती है तो यह एक सकेंड एक सकेंड में कितना 20,000 foster cell B cell bina लेती है और क्या करते है antigen को nest करने का कार्य करते है फारी समय में क्या हो रही है किद्टा cell बना रही है एक सकंड में बहुत अदिक किया करते डिउजन करते है यह बी लिंफो c00cele यह बी लिंफो C yerde sc ост में क्या होती है memory cell इसमें क्या रहती है memory cell बनाने बना घिक होजाएंगे और फिर से अगर यहmmi इसी टकार यही अगर फिर से body के अंदर क्या हो रही इंटर कर रहे है तो उस समय क्या करेगी यह जो memory cell है वो पहचान लेगा कि पहले भी यह cell आ चुक है तो इसके लिए को से antibody है फिर उसके उसके क्या कर देता है पहचान कर उसे नस्ट करने का का रहेगा तो इस तरह से इसमें क्या होती है memory cell होती है ठीक है जो याद रखती है कि पहले भी वो एंटी जन है वो बॉड़ी कर दर इंटर कर चुके तो उसके लिए क्या बने एंटी बॉड़ी क्या रहेंगे ठीक है यहां तक आ रही समझ में इसमें भी कुछ memory cell होती है लेकिन memory cell इस पैसिक इसमें जादा देखने को म करते हैं ठीक है यहां तक आ रही समझ में आज के लिए बस इतने ही फिन नेश्ट टोड़े स्टार्ट करेंगे नियो यह ठीक है आपको यह जो सकेंड यून चल रही थी फर्स्ट पेपर का वो कंप्लेट हो गया ठीक है आज के लिए पस इतने ही थैंक यू